नमस्कार साथियों, anika Classes Patna में आपका स्वागत है। आज हम देखेंगे जो Gyan Bindu GS academy sir के जो डायरेक्टर हैं रोशन आनंद सर, उनके द्वारा जो है यह प्राचीन भारत का इतिहास का जो है पीडीएफ बनाया गया है। ठीक है, इस पीडीएफ के माध्यम से जो है आज हम पढ़ेंगे बौद्ध धर्म के बारे में। ठीक है, बौद्ध धर्म, ठीक है, लूसेंट से कहीं हट करके है, सभी किताबों से थोड़ा हट करके बनाया गया है और बहुत ही अच्छा कंटेंट के साथ बनाया गया है। अभी तक आपने जो है इसका जो है तीन चार पार्ट बना दिया है, जिसमें हड़प्पा सभ्यता, ठीक है, जैन धर्म, ये तीन चार चैप्टर ख़त्म किए हैं। यह आपके संघ लोक सेवा आयोग, राज्य लोक सेवा आयोग, कर्मचारी चयन आयोग, रेलवे भर्ती बोर्ड, जीएस से संबंधित जितने भी पेपर होते हैं सबके लिए यह जो है महत्वपूर्ण है। ठीक है, तो चलिए आज स्टार्ट करते हैं आज का आज का चैप्टर बौद्ध धर्म। तो बौद्ध धर्म के संस्थापक महात्मा बुद्ध थे। बुद्ध का अर्थ क्या होता है? प्रकाशमान अथवा जगत। ठीक है, इन्हें एशिया का ज्योतिपुंज भी कहा जाता था, यानी light of Asia. Gautam Buddha का चित्र आप देख रहे होंगे, है ना, यही थे गौतम बुद्ध जी, महात्मा गौतम बुद्ध के नाम से जाने जाते थे, light of Asia. Gautam Buddha के जीवन परिचय के बारे में थोड़ा सा पढ़ लेंगे कि इनका जन्म जो है वह पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व कपिलवस्तु के लुम्बिनी नेपाल, ठीक है, में हुआ था। अभी जो कि अशोक के हिसाब से जो है कि रुम्मिनदेई स्तंभ लेख में जो है कि इनका नाम मिलता है। बचपन का नाम जो है सिद्धार्थ और गोत्र गौतम हुआ। ठीक है, गौतम बुद्ध में गौतम जो है उनके गोत्र का नाम है। पिता का नाम शुद्धोधन है, जो कि कपिलवस्तु के शाकगण के प्रधान थे। माता का नाम महामाया है, कोल्लीय गणराज की कन्या थी। वहीं पालन पोषण गौतम बुद्ध का किसने किया था? मौसी, मौसी जो थी उनकी प्रजापति गौतमी, जो सौतेली माँ भी थी। पत्नी का नाम था यशोधरा। ठीक है, और यशोधरा का अन्य नाम था गोपा, बिंबा, भद्रकछना। गौतम बुद्ध के एकमात्र पुत्र थे जिनका नाम था राहुल। गौतम बुद्ध के घोड़े का नाम था कत्थक, सारथी का नाम था चांद और मृत्यु इनकी हुई थी चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व मल्लों के राजधानी कुशीनगर में, जो कि देवरिया उत्तर प्रदेश में पड़ता है, जिसे बौद्ध धर्म में महापरिनिर्वाण कहा जाता है। ठीक है, मृत्यु को जो है कि क्या कहा जाता है? महापरिनिर्वाण। आगे पढ़ेंगे, गौतम बुद्ध का अन्य नाम शाक्य मुनि, कनक मुनि तथा तथागत था। गौतम बुद्ध के चार दृश्य ने गृह त्याग को विवश किया था। गौतम बुद्ध जो है चार चीज़ को देखे थे, इसी कारण जो है उन्होंने गृह त्याग को अपनाया। तो पहला था एक वृद्ध व्यक्ति, दूसरा था बीमार व्यक्ति, तीसरा मृत व्यक्ति और चौथा सन्यासी, है ना, जो कि प्रसन्न मुद्रा में था। तो सन्यासी को देख करके इनको जहन में आया कि हम भी अब सन्यासी बनते हैं। ठीक है, घटना की बात करें, ठीक है, और प्रतीक चिन्ह दो चीज़ दिया हुआ है, तो इनका जन्म का प्रतीक चिन्ह है कमल व साढ़, ठीक है। वहीं गृह त्याग की बात करें तो घोड़ा है। ज्ञान की बात करें तो पीपल, बोधि वृक्ष, और निर्वाण की बात करें तो पद चिन्ह, और मृत्यु की बात करें जिसे महापरिनिर्वाण कहा गया है तो उसका पद प्रतीक चिन्ह क्या है? स्तूप है। देखिए एक नोट था इसमें कि अनोमा नदी सिर मुंडवा कर भिक्षुओं का वस्त्र धारण करना बौद्ध धर्म में यह परंपरा है, ठीक है। आगे पढ़ेंगे। सिद्धार्थ जो है उनतीस वर्ष की अवस्था में गृह त्याग किया, जिसे बौद्ध धर्म में महापरिनिष्क्रमण कहा गया। तत्पश्चात सिद्धार्थ वैशाली के समीप सांख्य दर्शन के आचार्य अलार कलाम तथा राजगिरी के समीप रुद्रक रामपुत्र से मिले, जो बुद्ध के प्रारंभिक गुरु थे। आगे बढ़ेंगे। छह वर्ष के कठिन तपस्या के पश्चात पैंतीस वर्ष की आयु में निरंजना निरंजना जो नदी है, पुनपुन नदी के तट पर पीपल वृक्ष के नीचे, हालांकि इसको फल्गु नदी भी कहा जाता है, फल्गु है ना, फल्गु नदी के तट पर या पुनपुन नदी के तट पर पीपल वृक्ष के नीचे वैशाख की पूर्णिमा की राज सिद्धार्थ को ज्ञान की प्राप्ति हुई। तत्पश्चात उसके बाद जो है सिद्धार्थ बुद्ध कहलाए और वह स्थान बोध गया कहलाया। बोध गया में इस घटना को निर्माण या संबोधि कहा जाता है। बुद्ध का शाब्दिक अर्थ होता है ज्ञान। बुद्ध ने अपना जो है कि प्रथम उपदेश सारनाथ में दिया था, ऋषिपत्तनम उत्तर प्रदेश में, ठीक है, ऋषिपत्तनम उत्तर प्रदेश में के मृगदाव वन में अपने पांच ब्राह्मण साथियों को पाली भाषा में, कौन सी भाषा में दिया था? पाली भाषा में दिया था, जिसे बौद्ध धर्म में महाधर्म चक्र परिवर्तन कहते हैं। बुद्ध ने सर्वप्रथम तपस्सु तथा भल्लिक नामक दो शूद्रों को बौद्ध धर्म का अनुयायी बनाया था। तपस्सु तथा भल्लिक। उन्होंने मगध को अपना प्रचार केंद्र बनाया। बौद्ध बुद्ध के राजगृह पहुंचने पर बिंबिसार ने उनका जो है कि स्वागत किया और वेणुवन विहार दान में दिया। राजगृह में, राजगीर में, पहले राजगृह जिसे कहते थे, राजगृह में ही मोगदयालम, उपाली, अभय आदि इनके शिष्य बने। अपने प्रिय शिष्य आनंद के कहने पर बुद्ध ने वैशाली में महिलाओं को संघ में प्रवेश की अनुमति दी। बौद्ध धर्म को अपनाने वाली प्रथम महिला, प्रथम महिला कौन थी? प्रजापति गौतमी। आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए कि प्रजापति गौतमी कौन थी, ठीक है। बुद्ध भगवान के ज्ञान की प्राप्ति बीसवें वर्ष बुद्ध जो है श्रावस्ती पहुंचे तथा वहां अंगुलीमाल डाकू को अपना शिष्य बनाया। ज्ञान प्राप्ति के बीस साल, बीसवें साल, ठीक है। अंगुलीमाल का कहानी तो आपने सुना होगा बचपन में। आगे बढ़ेंगे। बौद्ध धर्म ने महिलाओं को शूद्रों को जोड़कर समाज के ऊपर गहरा प्रभाव छोड़ा। बुद्ध ने अपने जीवन के सर्वाधिक उपदेश कौशल की राजधानी श्रावस्ती में दिया। सबसे पहला उपदेश कहाँ दिया? सारनाथ में। वहीं बात करें कि सबसे ज़्यादा उपदेश कहाँ दिया? कौशल की राजधानी श्रावस्ती में।
गौतम बुद्ध ने अंतिम उपदेश जो है कुशीनगर में सुभद्र को दिया। महापरिनिर्वाण की बात करें, बुद्ध ने अपने जीवन के अंतिम पड़ाव में हिरण्यवती नदी के तट पर अपने शिष्य चुंद के यहाँ सुकरमाधव भोज सामग्री खाई और अतिसार रोग से पीड़ित हो गए। कौन सा रोग हो गया था? अतिसार रोग से पीड़ित हो गया। तत्पश्चात यहीं पर 80 वर्ष की अवस्था में चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में बुद्ध का निधन हो गया, जिसे बौद्ध धर्म में महापरिनिर्वाण के नाम से जाना जाता है। महापरिनिर्वाण के बाद बुद्ध के अस्थि अवशेष को आठ जगह मगध, वैशाली, कपिलवस्तु, अलपकप, रामग्राम, पावा, कुशीनगर और बेत्थाद्वीप भेजा गया। इन्हीं आठ क्षेत्रों में स्तूप बनाया गया। शिक्षा एवं सिद्धांत, तो शिक्षा और सिद्धांत में देखेंगे कि इनके त्रिरत्न थे, कौन सा? बुद्ध, धम्म और संघ, ये तीनों इनके त्रिरत्न थे। जबकि चार आर्य सत्य थे, दुख, दुख समुदाय, दुख निरोधी, दुख निरोध गामिनी प्रतिपदा। बुद्ध जो है समस्त विश्व दुखों से भरा है, यह सिद्धांत जो है उपनिषद से लिया गया है। ठीक है, आगे पढ़ेंगे कि दुख का कारण बुद्ध ने तृष्णा, तृष्णा मतलब इच्छा को बताया है जो अज्ञानता के कारण उत्पन्न होता है, है ना। आगे पढ़ेंगे कि इन सांसारिक दुखों से मुक्ति हेतु गौतम बुद्ध ने अष्टांगिक मार्ग का पालन करने को कहा है। तो अष्टांगिक मार्ग कौन-कौन से हैं? आपने सिर्फ लूसेंट में पढ़ा होगा अष्टांगिक मार्ग, लेकिन अष्टांगिक मार्ग जो है आठ कौन-कौन से होते हैं? इसमें है सम्यक दृष्टि, सम्यक संकल्प, सम्यक वाक, सम्यक कर्मांता, सम्यक आजीविका, सम्यक व्यायाम, सम्यक स्मृति, सम्यक समाधि। ठीक है, इसका हिंदी आप पढ़ लीजिएगा। ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। बुद्ध के अनुसार अष्टांगिक मार्गों का पालन करने से तृष्णा नष्ट हो जाती है और तीन से निवारण की प्राप्ति होती है। दस सील, दस सील थे, इसका स्क्रीनशॉट कर लीजिए, इसको पढ़ लीजिएगा। आगे पढ़ेंगे, बुद्ध ने अपना उपदेश जो है जनसाधारण की भाषा पाली में दिया था। निवारण का अर्थ है दीपक का बुझ जाना, यानी जीवन मरण चक्र से मुक्त हो जाना, यहाँ बुझ जाना लिखा हुआ है। बुद्ध ने मध्यम मार्ग का उपदेश दिया था। महापरिमाण निर्माण मंदिर था, इसको आप देख लीजिए, है ना। दर्शन के बारे में अनेश्वरवाद, शून्यतावाद, क्षणिकवाद। बौद्ध धर्म में पूर्ण जमन, पूर्ण जन्म को मान्यता है। बौद्ध धर्म ने जन्म आधारित वर्ण व्यवस्था को अस्वीकार किया था।
संघ एवं कार्य प्रणाली, तो संघ में प्रविष्टि को उपसंपदा कहा जाता था, जबकि शपथ ग्रहण को प्रव्रजता कहा जाता था। संघ में अल्पवयस्क, चोर, हत्यारा, ऋणी व्यक्ति, दास और रोगी व्यक्ति का प्रवेश जो है कि वर्जित था। बौद्ध संघ की रचना जो है गणतंत्र प्रणाली पर आधारित थी। बौद्ध धर्म ने वर्ण व्यवस्था एवं जाति प्रथा का विरोध किया था। संघ की बैठक प्रत्येक अमावस्या या पूर्णिमा को होता था, जिसमें निर्णय जनतांत्रिक ढंग से लिया जाता था। बौद्धों के लिए महीने का चार दिन अमावस्या, पूर्णिमा और दो चतुर्थी दिवस उपवास के लिए होते थे। वर्षा ऋतु के दौरान मठों में प्रवास के दौरान भिक्षुओं द्वारा जो अपराध स्वीकारित समारोह होता था उसे पवरतन कहा जाता था। बौद्धों का सबसे पवित्र त्यौहार बैसाख की पूर्णिमा, जिसे बुद्ध पूर्णिमा भी कहा जाता है। बौद्ध धर्म के अनुयायी दो भागों में विभाजित हुए, एक भिक्षुक, एक उपासक। जैसे जैन धर्म में जो है श्वेतांबर और दिगंबर दो हुए थे ना बंटवारा, उसी प्रकार इसमें भिक्षुक और उपासक हैं। आगे पढ़ेंगे। स्तूप जो है, स्तूप का शाब्दिक अर्थ होता है किसी वस्तु का देर। चैत्य का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? बौद्धों का पूजा स्थल था कौन? चैत्य या चैत्य मंडल। विहार था बौद्धों का निवास स्थल। प्रसिद्ध बौद्ध स्थल जो है महाबोधि मंदिर बिहार में है। महापरिनिर्वाण मंदिर यह उत्तर प्रदेश में है। धमेक स्तूप यह उत्तर प्रदेश में है। बुद्ध की प्रथम मूर्ति संभवतः मथुरा कला में बनी हुई है, जबकि बुद्ध की सर्वाधिक मूर्ति गंधार शैली में बनी हुई है। बुद्ध में जो है कि सम्मेलन हुए थे चार, तो इसका ट्रिक है, ऐसे तो चार जगह है, राजगीर, वैशाली, पाटलिपुत्र, कुंडलवन। तो इसको ट्रिक से आप याद कर सकते हैं। इसका ट्रिक है राजा वैसा प्रजा कैसा, ठीक है। यह ट्रिक के हिसाब से बैठा लीजिएगा, आ जाएगा आपको। और इसका ट्रिक बनाइएगा, शासक इसके शासनकाल के दौरान था अ का अ क, ठीक है। तो इन हिसाब से आप ट्रिक वाइज भी इसको याद कर सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे महाबोधि मंदिर का चित्र दिया गया है जो कि बोध गया में है, है ना। तो पहला जो बौद्ध सम्मेलन हुआ था राजगीर में हुआ था, सप्तर्णी गुफा में, चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व। शासक उस समय अजातशत्रु थे, अध्यक्ष महाकश्यप थे। कार्य जो है सुत्तपीटक एवं विनय पीटक का संकलन करना था उस टाइम। दूसरा हुआ था वैशाली में एक सौ तिरासी, सॉरी तीन सौ तिरासी होना चाहिए, ये थोड़ा प्रिंट मिस्टेक है, है ना। तीन सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में हुआ था, कालाशोक एवं सवाकामी। मुझे याद है क्योंकि इससे सौ साल जो है कि बाद हुआ था। फिर आ, इसके सवाकामी अध्यक्ष हुए और कार्य कार्य क्या था, बौद्ध संघ स्थविर एवं महासंघ में विभाजित है। आगे पढ़ेंगे पाटलिपुत्र। तो पाटलिपुत्र में हुआ था बौद्ध सम्मेलन अढ़ाई सौ ईस्वी में। उसके शासक थे अशोक, अध्यक्ष थे मोगलीपुत्र तिस्म और कार्य हुआ था अभिधम्म पिटक का संकलन। चौथा हुआ था कुंडलवन कश्मीर में एक सौ दो एडी में, कनिष्क उसके शासक थे, अध्यक्ष वसुमित्र। बौद्ध धर्म में हिनायान एवं महायान में विभाजन।
हीनयान और महायान में जो है कि प्रमुख अंतर थे, तो आप उसे जो है स्क्रीनशॉट ले लीजिए और खुद पढ़ लीजिएगा, है ना। आगे पढ़ेंगे वज्रयान संप्रदाय। सातवीं एवं आठवीं शताब्दी आते आते बौद्ध धर्म में एक और नए संप्रदाय का उदय हुआ जिसे वज्रयान कहा जाता था। यह संप्रदाय तंत्र मंत्र और कर्मकांडों पर बल दिया देता था। इस संप्रदाय के लोग बुद्ध को अलौकिक शक्तियों वाला पुरुष मानते थे। इस संप्रदाय ने देवी तारा को बुद्ध से जोड़ दिया। इस संप्रदाय का प्रमुख ग्रंथ है गृह समाज और मंजूश्री मूल कल्प। नेक्स्ट है वज्रयान संप्रदाय के लोग जो है पंचमकार, मद, मांस, मैथुन, मत्स्य मुद्रा की साधना करने में लगे थे। बौद्धिक साहित्य त्रिपिटक बौद्धों का धर्म ग्रंथ है। त्रिपिटक जो है वह बौद्धों का धर्म ग्रंथ है जो संभव संभवतः बौद्धों का सर्वप्राचीन धर्म ग्रंथ है। इसके अंतर्गत निम्न धर्म ग्रंथ आता है। सुत्त पिटक जो है, सुत्त का शाब्दिक अर्थ धर्मोपदेश होता है। इसमें बौद्ध धर्मों के सिद्धांतों का उल्लेख है। बुद्ध के उपदेशों का संकलन भी इसी में है। किसमें? सुत्त पिटक में। इसकी रचना जो है आनंद ने किया था। यह पिटक पांच निकायों में विभाजित है। पहला है दीर्घ निकाय, दूसरा है मंझिम निकाय, संयुक्त निकाय, अंगुत्तर निकाय और खुद्दक निकाय। इसमें सबसे प्रसिद्ध जातक एवं खुद्दक निकाय था। इसे प्रारंभिक बौद्ध धर्म का इंसाइक्लोपीडिया कहा जाता है। बुद्ध की पूर्ण जन्म की कथाएं सुत्त पिटक में वर्णित है। आगे पढ़ेंगे विनय पिटक के बारे में। बौद्ध धर्म के नियमों का संकलन इसमें है। इसकी रचना उपाली ने किया है। महावस्तु विनय पिटक से संबंधित ग्रंथ है। अभिधम्म पिटक, इसमें महात्मा बुद्धों ने उपदेशों एवं सिद्धांतों तथा बौद्धों मतों के दार्शनिक व्याख्या की है। इसकी इसका जो संकलन जो है मोगली पुत्र तिस्म ने किया है। मिलिंद पन्हों के लेखक हैं नागसेन, महाविभाग सूत्र के हैं वसुमित्र, बुद्ध चरित के हैं अश्वघोष और माध्यमिक सूत्र के हैं नागार्जुन। जातक कथा बुद्ध के पूर्ण जन्म की कथा है। बौद्ध धर्म के लोकप्रियता का कारण क्या था? उपदेश जनसाधारण की भाषा में दिया जाना, राजकीय संरक्षण प्राप्त होना, सामाजिक समानता, माध्यम मार्ग, समय समय पर बौद्ध सम्मेलन। पतन का क्या कारण हुआ? बौद्ध धर्म के कर्मकांड का प्रभाव, पाली को छोड़कर संस्कृत को अपनाना, बौद्ध मठ कुरीतियों का केंद्र बन गया था, राजकीय संरक्षण देना बंद हो गया था। बौद्ध धर्म और जैन धर्म में समानता, दोनों धर्म के संस्थापक क्षत्रिय कुल के थे। दोनों धर्मों में वेदों के परमानता के प्रति अनास्था है। कर्म एवं पूर्ण जन्म में दोनों को विश्वास था। शूद्र एवं महिलाओं असमानता ये थी, बौद्ध धर्म के अनुसार निर्वाण जीवन जीते हुए ही प्राप्त किया जा सकता है, जबकि बौद्ध धर्म में शरीर से मुक्ति के पश्चात। दूसरा था बौद्ध मध्य मार्ग को अपनाना, परंतु जैन जो है कठोर तपस्या बल पर ध्यान देते थे। महावीर ने बुद्ध की अपेक्षा हिंसा व अपरिग्रह पर बल दिया। अब परिष्ठ परिष्ठ पढ़ेंगे, इसमें वीवीआई प्रश्न है जो ऊपर का निचोड़ दिया गया है। पहला देखेंगे, बौद्ध ग्रंथों पीठकों की रचना जो है पाली भाषा में किया गया। आगे है बौद्ध शिक्षा केंद्र, नालंदा विश्वविद्यालय, विक्रमशिला विश्वविद्यालय, यह दोनों जो है बौद्ध शिक्षा केंद्र थे। आगे है अशोक के शासनकाल में बौद्ध धर्म का गमन जो है नेपाल में हुआ। सॉरी, सांची सबसे बड़ा बौद्ध स्तूप है। बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए पाली भाषा का प्रयोग किया गया। मठ, मंदिर और स्तूप बौद्ध धर्म से संबंधित हैं। बिंबिसार के शासनकाल में बौद्ध धर्म और जैन धर्म दोनों का उपदेश दिया गया है। बुद्ध भिक्षुणी संघ की स्थापना वैशाली में किया गया। शून्यवाद का सिद्धांत नागार्जुन ने दिया, जिसे भारत का आइंस्टीन कहा जाता है। आगे पढ़ेंगे कि देवदत्त जो है बुद्ध के जीवन काल में ही संघ प्रमुख बनना चाहता था। गौतम बुद्ध ने अपनी मृत्यु के उपरांत बौद्ध संघ का नेतृत्व किसी को भी नहीं सौंपा। बुद्ध ने अष्टांगिक मार्ग तैत्तिरीय उपनिषद से लिया। अष्टांगिक मार्ग जो है धर्म चक्र परिवर्तन सूत्र के विषय वस्तु का अंग है। महायान शाखा में बोधिसत्व अवलोकितेश्वर पद्मपाणि के नाम से भी जाना जाता है। बौद्ध धर्म तथा जैन धर्म दोनों ही विश्वास करता है कि स्त्री तथा पुरुष मोक्ष प्राप्त कर सकता है। हिंदू, बौद्ध और जैन तीनों धर्म जो है पूर्ण जन्म में विश्वास करता है। आगे पढ़ेंगे कि बौद्ध ग्रंथ जो है धम्मपद गीता के समान पवित्र माना गया है। बौद्ध धर्म में भविष्य तथा बोधिसत्व मैत्रेय को माना गया है। योगाचार एवं विज्ञानवाद के प्रतिपादक मैत्रेयनाथ था। बौद्ध धर्म का मूल आधार चार आर्य सत्य है। बौद्ध धर्म को भारत में अंतिम राजकीय संरक्षण बंगाल के पाल शासकों ने दिया। बुद्ध ने अपने जीवन का अंतिम वर्षा ऋतु कुशीनगर में बिताया। भारत में पूजित महिला पहली मानव प्रतिमाएं शायद बुद्ध की है। बौद्ध ग्रंथ सुत्त निपात में गाय को भोजन, रूप और सुख देने वाली अंदा, बंदा और सुखदा कहा गया है। सुत्त पिटक क्या है? बुद्ध के वचन और आदेश इसमें संग्रहित हैं। विनय पिटक में क्या है? अनुशासन एवं नियम है। अभिधम्म पिटक में क्या है? धम्म का दार्शनिक विवेचन है। आगे पढ़ेंगे कि बौद्ध धर्म का सबसे प्राचीन संप्रदाय थेरवाद था। भारत में उत्पन्न सबसे बाद वाला बौद्ध ग्रंथ बामसात पाकसिनी है। पांचवी बौद्ध संगीति का आयोजन जो है हर्षवर्धन के शासनकाल में कन्नौज में हुआ था। तो इसे आप ज़रूर याद रखिएगा, क्योंकि ये लूसेंट में मुझे नहीं लग रहा है कि है, बाकी है या नहीं कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा। अगर सेशन अच्छा लग रहा होगा तो चैनल को लाइक एवं सब्सक्राइब जरूर करें, ठीक है, और कमेंट ज़रूर कीजिए। अगर आप लोग पसंद नहीं करेंगे, जान रहा हूँ कि फ्री में प्रोवाइड कर रहे हैं इसलिए जो है आप लोगों को अच्छा नहीं लग रहा, ना कमेंट करते हैं ना कुछ, है ना, ना चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और कमेंट खासकर ज़रूर करें कि हाँ आपको कैसा लग रहा है, उससे हमें पता चलेगा कि वीडियो सही बन रहा है या उसमें कुछ आप अपने हिसाब से बता सकते हैं कि इसमें क्या संशोधन करने की ज़रूरत है। आपका दिन शुभ हो। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।